आठ नवंबर, कार्तिक पूर्णिमा, चंद्र ग्रहण, एक रुपए का सिक्का चुपचाप यहाँ रख दें। चौबीस घंटे में देखें चमत्कार, इतना बरसेगा पैसा कि संभाल नहीं पाओगे। दोस्तों, साल भर में आने वाली पूर्णिमा में कार्तिक पूर्णिमा का विशेष महत्व है, क्योंकि इस दिन पूजा पाठ, व्रत, त्यौहार और तमाम तरह के कर्म कांड भी किए जाते हैं। इस दिन देव दीपावली मनाने की विधान है और इस बार ये पूर्णिमा 8 नवंबर 2022 दिन मंगलवार को मनाई जाएगी। मान्यता है कि भगवान शिव ने त्रिपुरासुर राक्षस का वध करके देवताओं को उनका स्वर्ग पुनः प्रदान किया था। इसीलिए शिव जी को इस दिन विशेष तौर पर दूध, दही, शहद, घी और गन्ने का रस से अभिषेक किया जाता है। और दूसरी तरफ़ भगवान श्री हरिविष्णु ने मत्स्य अवतार लेकर प्रलय काल में धरती पर जीवन की रक्षा की थी। इसीलिए धरती पर कार्तिक पूर्णिमा के दिन देव दीपावली मनाई जाती है और मान्यता है कि इस दिन गंगा घाट पर देवी देवता स्वयं आकर दीपावली मनाते हैं। तो इसलिए इस दिन दीपदान करने का विशेष महत्व है। तो कार्तिक पूर्णिमा के दिन पूजा पाठ व्रत करने के साथ कुछ प्रयोग भी किए जाते हैं, जो आपको माता लक्ष्मी जी, भगवान विष्णु जी का आशीर्वाद प्राप्त करने का अधिकारी बना देता है। क्योंकि इस दिन चंद्रग्रहण भी लगने जा रहा है। साल 2022 का ये दूसरा चंद्रग्रहण लगने जा रहा है। तो ये चंद्रग्रहण हालाँकि भारत में यानी दिखाई देगा इस बार, क्योंकि ये भारत में दिखाई देने वाला ग्रहण होगा। तो ये चंद्रग्रहण भारत के साथ साथ कई देशों में यानी दिखाई देगा तो इसका सूतक काल भी मान होगा तो पूजा पाठ, धर्म कर्म के कार्य यानी कि नहीं किए जाएँगे। लेकिन ये ग्रहण दिन में दोपहर दो बजकर उनतालीस मिनट से शुरू होगा और शाम छः बजकर उन्नीस मिनट पर समाप्त हो जाएगा। इसलिए आप ये एक रुपये के सिक्के का प्रयोग यानी आप कर सकते, किसी भी समय कर सकते हैं। आप चाहे चंद्र ग्रहण के दरमियान ही कर लें या फिर आप रात में भी कर सकते हैं, आपको विशेष लाभ होगा। तो हर व्यक्ति धन के लिए सुबह से लेकर रात तक भागता है, दौड़ता है और आजकल के समय में महँगाई इतनी बढ़ गई है कि आप कितना ही कमा लो, कितने ही मेहनत कर लो, कम ही पड़ जाते हैं। लेकिन एक छोटा सा प्रयोग जो सिर्फ आपको अगर करना है, अगर आप ये प्रयोग करते हैं तो आपके जीवन में जो धन संबंधित मुश्किलें हैं वो कम हो जाएगी, पैसे बचत होने लग जाएँगे और आप पहले से कहीं ज़्यादा आपको लाभ भी देखने को मिलेगा। देखिए, जब भी आप किसी से पैसे लेते हैं तो कभी भी एक हाथ से मत लीजिए, पांचों उंगली पकड़ के आपको देना है। जैसे कि सिक्के वगैरह अगर आप दे रहे हैं तो सभी आप यानी कि पांचों उंगली को लगा कर दीजिएगा तो नौ के नौ ग्रह का आपको लाभ मिलेगा। एक छोटा सा प्रयोग करें इस बार कार्तिक पूर्णिमा के दिन। एक रुपये का सिक्का लें। अब क्या करें कि आप चंद्र ग्रहण के दरमियान भी कर सकते हैं या फिर आप यानी कि रात में चंद्र ग्रहण के बाद भी कर सकते हैं। एक रुपये का सिक्का ले लें और इसमें हल्दी थोड़ा सा टीका बना लें या फिर हल्दी से आप अपने पहले नाम का अक्षर लिख दें, थोड़ा सा गंगा जल का छिड़काव कर दें और आपको इस एक रुपये के सिक्के को आप माता लक्ष्मी के चरणों के पास रख देना है। बाद में इसे उठा करके लाल कपड़े में बांधकर अपने धन के स्थान पर रख दें, यानी जहाँ तिजोरी में पैसे रुपए रखते हैं वहाँ पर रख दें। पैसा इतना आएगा कि संभाल नहीं पाओगे, चौबीस घंटे में ही चमत्कार देखने को मिलेगा। एक और प्रयोग करें, एक रुपये का सिक्का ले लें और एक लौंग चाहिए, एक लाल रंग का कपड़ा। अब इसमें माता लक्ष्मी के सामने आपको कपड़े में लौंग और रुपए का सिक्का रख दें। ये प्रयोग किसी भी पूर्णिमा के दिन आप कर सकते हैं। जब आपको लगे कि जीवन में धन की मुश्किलें बहुत परेशान करें तो एक सिक्का ले लें और इस सिक्के पर अपने नाम का पहला अक्षर लिखें। सिंदूर से भी लिख सकते हैं, हल्दी से भी लिख सकते हैं, लाल रंग के पेंट से भी आप कर सकते हैं। अब अपने घर के छत पर रख दें, रात भर रहने दें। कार्तिक पूर्णिमा की रात को आप रहने दें। अगले दिन सुबह उठाकर अपने अलमारी पर रख दें। जब तक ये एक रुपये का सिक्का आपके अलमारी पर है, आप देखेंगे धन आता रहेगा। माँ लक्ष्मी को प्रसन्न करने के लिए एक छोटा सा काम जरूर कीजिए। एक रुपये का सिक्का ले लें और चावल के कुछ दाने ले लें और फिर पूजा स्थान पर रख दें। फिर अपने सर से उल्टे बार के आप तीन बार तुलसी के पेड़ के नीचे गाड़ दें। फिर देखेगा चौबीस घंटे में ही आपको इसका चमत्कार भी देखने को मिलेगा। कार्तिक पूर्णिमा के दिन एक रुपये के सिक्के का प्रयोग आपके जीवन में धन की जो मुश्किलें हैं, परेशानी है, उसको दूर करेगा। तो कार्तिक पूर्णिमा, चूँकि पूर्णिमा के दिन माता लक्ष्मी बहुत प्रसन्न मुद्रा में रहती हैं, इसलिए माता लक्ष्मी को प्रसन्न करने के लिए कार्तिक पूर्णिमा के दिन आप यानी कि माँ लक्ष्मी के चरणों के पास एक रुपये का सिक्का आप रहने दें, पूरे दिन और रात रहने दें। अगले दिन इसे सूर्य उदय से पहले ही आप नहा धोकर स्वच्छ वस्त्र धारण करें और फिर इस एक रुपये के सिक्के को उठाकर अपने धन के स्थान पर रख दें, यानी कि चुपचाप रख दें, कोई बोले ना, कोई टोके ना। इतना पैसा आएगा कि संभाल नहीं पाओगे। रुपए पैसों की कमी महसूस कभी नहीं होगी, धन आता रहेगा, धन का आगमन जो है आपके घर में बना रहेगा, धन की कमी कभी नहीं महसूस होगी। तो इस प्रकार से ये उपाय जरूर करें, विशेष लाभ होगा। दोस्तों, वीडियो पसंद आए तो लाइक करिए, शेयर करिए और चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। जय माँ लक्ष्मी।